Hello friends, welcome to our channel Let's Learn From Home. आज हम लोग स्टार्ट करेंगे Implications of Kohlberg's Theory। ठीक है, तो इसमें जो है हमारा जो है कहा जा रहा है कोलबर्ग्स के अनुसार कि बच्चे जब फर्स्ट स्टेज में रहते हैं तो उनका मोरल डेवलपमेंट या फिर मोरल बिहेवियर जो रहता है वो डेवलप होना शुरू होता है। ठीक है, तो जब शुरू होता है तो उस पर हम यानी पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल होता है कि उसको कैसे शेप किया जाए, यानी उसके ग्राउंड वर्क पे यानी ग्राउंड रियलिटीज़ पे उसको यानी सोशल से या फिर इन्वायरमेंट से कैसे उसको जोड़ा जाए। तो इसमें का मतलब आप समझ सकते हो कि हम लोगों ने पढ़ा था कि इसमें पेरेंट्स का, स्कूल का बहुत सारा जो है हर किसी का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है बच्चों को डेवलप करने में। ठीक है, जब फर्स्ट स्टेज पे रहता है तो एक, एक फ्रेमवर्क बनाना चाहिए पेरेंट्स को या स्कूल को कि कैसे बच्चों को ये मतलब डेवलप किया जाए, उसका मोरल डेवलपमेंट कैसे किया जाए। क्योंकि 1st Yr के बच्चों का क्या रहता है कि बीइंग पनिश्ड एंड पनिशमेंट से बचना, ठीक है, मिसबिहेव नहीं करना, ये सब जो है एक मोरल कोड ऑफ कंडक्ट जो होता है उसको मतलब एक फ्रेम करना चाहिए, चाहे वो पेरेंट्स के, पेरेंट्स के थ्रू हो या फिर स्टूडेंट जो है मतलब क्लासरूम के थ्रू हो, टीचर्स के थ्रू हो, ताकि उनको सिखा सकें टीचर्स पेरेंट्स की मोरल बिहेवियर क्या होता है या फिर कैसे कंडक्ट करना है, एक, एक फ्रेमवर्क तैयार करना चाहिए। ठीक है, ये एक इम्प्लीकेशंस हुआ। ठीक है, क्योंकि वो पनिशमेंट से बचना चाहते हैं तो एक तरह से हम उस समय शेप में ला सकते हैं बच्चों को, या फिर उनको आप मोरल डेवलपमेंट एक अच्छे तरीके से हम लोग कर सकते हैं। ठीक है, और हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें कहा गया है कि बच्चों को जो moral and code of conduct जो बनाएंगे पेरेंट्स या स्कूल, वो फ्रिक्वेंट चेंज नहीं होना चाहिए, एक पर्टिकुलर, अ, रहना चाहिए ताकि बच्चे उसको अडॉप्ट कर सकें। आप हमेशा अगर उस चीज़ को चेंज करते रहोगे तो बच्चे नहीं सीख पाएंगे। तो वही कहा जा रहा है कि पेरेंट्स को, बच्चों को, पेरेंट्स को, स्कूल को जो है एक मोरल कोड ऑफ कंडक्ट तैयार करना चाहिए जिससे जो है बच्चे कुछ सीख सकें, वो जो है लॉन्ग पीरियड तक उस पर मतलब रहे उस मोरल कोड ऑफ कंडक्ट पे। अगर फ्रिक्वेंटली चेंज किया जाए तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आ सकती है बच्चों को समझने में या फिर उसको हैंडल करने में। तो नेक्स्ट पॉइंट हमारा यही था। ठीक है, और हमारा जो है थर्ड फोर्थ पॉइंट है, फोर्थ पॉइंट में कहा गया है कि जो छोटे बच्चे होते हैं, यंग बच्चे जो होते हैं, यानी एक पनिशमेंट से डरते हैं। ठीक है, तो एक मोरल कोड ऑफ कंडक्ट इस तरह बनाना चाहिए कि वो पनिशमेंट से डरे भी और अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी भी समझे। ठीक है, रिस्पॉन्सिबिलिटी भी समझे और अपने आप को जो है वो प्रॉब्लम से निकलने की कोशिश करे उससे। ठीक है, तो इस तरह का मोरल कोड ऑफ कंडक्ट होना चाहिए। ठीक है, स्टूडेंट ब्रेक और क्लास, मतलब कोई अगर रूल तोड़ता है अगर क्लासरूम में तो उसके लिए कुछ पनिशमेंट होना चाहिए, लेकिन अगर कुछ अच्छे बच्चे मतलब को अच्छा कंडक्ट होता है तो उसके लिए प्रिविलेज भी होना चाहिए। ठीक है, इस तरह का जो है मतलब एक तरह से रिवॉर्ड के भी फॉर्म में होना चाहिए और पनिशमेंट के भी फॉर्म में होना चाहिए। ये जो है रोल ये पेरेंट्स का है, स्कूल का है, आप समझ सकते हो कि ये स्कूल का, पेरेंट्स का, सोसाइटी का, सबका रोल है इसमें। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में है कि जिस, जिस तरह से बच्चे जो है, नेक्स्ट पॉइंट में है जिस तरह से बच्चे जो है आ, अपने लेवल में बढ़ते जाते हैं, जैसे लेवल स्टेज टू में आते हैं, जैसे लेवल अगर टू में आने लगते हैं धीरे धीरे तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी समझने लगते हैं, ठीक है। तो रिस्पॉन्सिबिलिटी जब समझते हैं तो उनके, उनका जो है कि एक रिवॉर्ड फॉर्म में काम करने लगता है कि प्रेज करें उनको, पेरेंट्स का रोल है, स्कूल का रोल है कि उसको प्रेज करें, यही है नेक्स्ट सेकंड पॉइंट में, मतलब हमारा नेक्स्ट पॉइंट में, ठीक है। और हमारा नेक्स्ट पॉइंट है by stage two young children become more motivated to behave and follow the rules of, मतलब इसमें कहा गया है कि बच्चे जो है बिहेव करने लगते हैं, मोटिवेटेड हो जाते हैं कि रूल्स को फॉलो करें, अपना मोरल कोड ऑफ कंडक्ट को सही करें, एक, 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 एक अच्छे यानी गुड बॉय बैड बॉय के फॉर्म में अपने आप को रिप्रेजेंट करें। और इस समय रोल आता है टीचर्स का कि जब जब क्लासरूम में रहते हैं बच्चे, जब इस तरह के रूल को फॉलो करते हैं या फिर अच्छा रिप्रेजेंटेड रिप्रेजेंटेशन देते हैं क्लास में, तो उनको मोटिवेट करें, ठीक है। ये सब हमारा एजुकेशनल इम्प्लीकेशंस है। अब नेक्स्ट पॉइंट है, और इसमें जो है नेक्स्ट पॉइंट में कहा जा रहा है कि बच्चों को और बच्चों को बताना पड़ेगा, बच्चों को बताना चाहिए पेरेंट्स को या स्कूल को या टीचर्स को कि आप गलत कहाँ पे हो या फिर आप गलत किस जगह पे हो, आप अच्छे क्यों हो, यानी उनको बताना पड़ता है, ठीक है, यानी उनको बताना जरूरी होता है, ठीक है। तो आप जो है टीचर्स, पेरेंट्स, स्कूल, सोसाइटी जो है उनको बताना जरूरी है। तो यही एजुकेशनल इम्प्लीकेशन है कि आप उनको बताइए कि आप कहाँ पे गलत हो, आप कहाँ पे सही हो, आप गुड बॉय क्यों हो, आप गुड बॉय बैड बॉय क्यों हो, ये सब सारा जो है उनको बताना चाहिए, ठीक है, या बताना पड़ता है। और इनिशियल स्टेज जो होता है वो एक अच्छा स्टेज होता है कि कुछ क्लासरूम एक्टिविटीज़ में परफॉर्म करें, यानी क्लासरूम एक्टिविटीज़ में इंडल्ज करें बच्चों को, कोऑपरेशन मतलब स्टूडेंट स्टूडेंट में स्टूडेंट स्टूडेंट में कैसे कोऑपरेशन बढ़ाया जाए, फ्रेंडली नेचर कैसे बढ़ाया जाए, गेम्स में कैसे पार्टिसिपेट किया जाए। यानी यहाँ टीचर और क्लासरूम या टीचर और स्कूल का रोल होता है कि एक तरह से वो फैसिलिटेटर के तरह काम करे, यानी उनको फैसिलिटेट करे, मतलब उनको हेल्प करे, ये नहीं कि हमेशा उनको पनिशमेंट ही दे, या अगर वो चीज़ नहीं आ रही है तो उनको सिखाना चाहिए, या फिर कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन को ब्रेक करता है तब पनिशमेंट की बात आती है, लेकिन हर जगह पनिशमेंट की भी बात नहीं आती है, यानी उस जगह सिखाना भी जरूरी पड़ता है, यानी एक तरह से फ्रेंडली टीचर के तरह रोल करे, फ्रेंडली स्टूडेंट की तरह, फ्रेंडली पेरेंट्स की तरह एक बच्चों को ट्रीट करे ताकि वो कुछ सीख सके, ठीक है। और हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें कहा जा रहा है कि बच्चे जो है यानी जब स्टेज थ्री में जब दस साल से तेरह साल के बीच में रहते हैं तो वो बच्चे स्टेज थ्री में जब जाते हैं तो वो बेसिकली अदर पीपल के बारे में सोचने लगते हैं कि हमारा कंडक्ट उसके कंपैरिजन में कैसा है, यानी हमारे फ्रेंड्स के कंपैरिजन में कैसा है, हमारे सोसाइटी के कंपैरिजन में कैसा है, तो उसके बारे में सोचने लगते हैं। तो उस समय भी हमारा टीचर्स का, हमारे पेरेंट्स का रोल होता है कि उनको समझे, उनको यानी मतलब हम कह सकते हैं कि उनको समझने की कोशिश करें कि वो क्या समझ रहा है, यानी वो सोसाइटी में क्या अपने आप को देख रहा है या कहीं उस पर गलत इम्पैक्ट तो नहीं पड़ रहा है। ये हमारे पेरेंट्स का रोल होता है, टीचर्स का रोल होता है।
उस समय पेरेंट्स और टीचर्स का रोल यही होता है कि उनको बताएँ कि अगर वो गलत सोच रहे हैं या फिर उनके गल, मन में कुछ गलत भावना उत्पन्न हो रही है दूसरों को देख के, या फिर कुछ गलत एक्टिविटीज़ में इंडल्ज हैं, कुछ गलत बिहेवियर में इंडल्ज हैं, तो उन वो जो है उस समय समझने की ज़रूरत होती है। उस समय बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत होती है, क्योंकि वो एज जो होता है उस समय वो गलत रास्ते पे जा सकते हैं। तो उस समय पेरेंट्स के, टीचर्स का बहुत ज़्यादा रोल होता है उनको समझने का, उनको बताने का, एक रूल कंडक्ट करने का, एक क्लासरूम में एक मतलब एक इन्वायरमेंट बनाने का, फ्रेंडली इन्वायरमेंट बनाने का, ठीक है, ये सारा है इसमें एजुकेशनल इम्प्लीकेशन में। और इस स्टेज में कहा गया है कि बच्चे जो है वो मतलब रूल्स को समझने लगते हैं कि रूल्स को क्यों फॉलो करना चाहिए। अगर कुछ उसको रूल्स पसंद नहीं आते हैं तो वो फॉलो नहीं करना चाहेगा। तो इसी तरह से एक मतलब एक फ्रेमवर्क इस तरह होना चाहिए कि उसके लिए बेनिफिशियल हो रूल या रेगुलेशन जो क्लासरूम में कंडक्ट किया जाए, यानी उसके बिहेवियर को वो इफेक्ट करे, यानी वो समझे उस रूल को कि क्यों हम पे ये रूल इंप्लीमेंट किया जा रहा है, ठीक है। ये सारा हमारा है, इसमें रोल है, बहुत ज़्यादा रोल स्कूल का आता है, पेरेंट्स का आता है। तो ये जो एजुकेशनल इम्प्लीकेशन है ये बेसिकली स्कूल या पेरेंट्स के लिए ही होता है कि उसमें स्कूल का क्या रोल है, यानी एजुकेशनल उसको स्टेजेस में किस तरह इंप्लीमेंट किया जाए, उसको सुधारा कैसे जाए, ठीक है, उनको कॉमन गोल के तरह तरफ किस तरह बढ़ाया जाए, उनको मतलब उस उनका जो एम है उसके तरफ किस तरह बढ़ाया जाए। अगर वो कोई चीज़ में अच्छे हैं तो उनको पार्टिसिपेट करने देना चाहिए। यानी जैसे अब, अब आप अपने ही सोसाइटी में देख लो कि लोग बच्चे पेरेंट्स चाहते हैं कि सिर्फ पढ़े सिर्फ पढ़े, ऐसा भी नहीं है, लेकिन अगर बच्चे कुछ म्यूजिक में अच्छे हैं, कुछ अगर स्पोर्ट्स में अच्छे हैं तो उनको आगे बढ़ना बढ़ने देना चाहिए, ठीक है। और और उनको ग्रुप प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व करना चाहिए कि उनका ग्रुप प्रोजेक्ट है, कोऑपरेशन बनाए, ठीक है। ये सारा हमारा एजुकेशनल इम्प्लीकेशन था, ठीक है। तो हमारा आप उसमें बहुत सारे कुछ लिख सकते हो, आप रिलेट कर सकते हो स्कूल से, हमारे फैमिली से, सोसाइटी से, यानी पार्टिसिपेट करने देना चाहिए। अगर सोसाइटी में कोई एक्टिविटीज़ होती है, अगर वो कुछ अच्छा करना चाह रहा है, अगर वो आर्ट में अच्छा है, म्यूजिक में अच्छा है, तो उनको इनकरेज करना चाहिए। ये सारा हमारा एजुकेशनल इम्प्लीकेशन में आ जाता है, यानी स्टेज बाय स्टेज, अगर वो ग्रेजुएशन में है या फिर अगर वो ट्वेल्थ क्लास में है तो उसके एज के अनुसार से उसको बिहेव करना चाहिए टीचर्स को। यानी धीरे धीरे फ्रेंडली नेचर हो जाता है पेरेंट्स का, धीरे धीरे फ्रेंडली हो जाना चाहिए, हर टॉपिक पे बात करनी चाहिए, अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उसके साथ प्रॉब्लम शेयर करना चाहिए। तो इसमें बहुत ज़्यादा रोल जो है पेरेंट्स का, स्कूल का, टीचर का जो है होता है, ताकि वो रास्ता मतलब अपना जो है मोरल जो बिहेवियर है वो भटक ना जाए उससे, उस चीज़ से, ठीक है। उसका मोरल बिहेवियर एक तरह से सेफ रहे, ठीक है। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में हम लोग, और आज इसका पीडीएफ जो है मैं आपको Telegram लिंक पे डाल दूंगा, तो आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, और हमारे Telegram का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और इसी तरह हम लोग अगले यूनिट को ख़त्म करेंगे। आज हमारा यूनिट टू कंप्लीट हुआ, तो आज आप लोग को पीडीएफ मिल जाएगी इसकी। तो फिर चलते हैं अगले लेक्चर में, और फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में। Thank you, thank you so much. Like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।